उस सभी योजनाओं में जो जनता सीधे लाभ पा रही है और विकास कार्य से वो लाभान्वित हो रही है, मेरे द्वारा कराया गया है। तीन सौ तैंतीस आज के डेट में मेरे यहाँ सबके घर में शौचालय बना हुआ है।
नमस्कार, स्वागत है आपका सक्षम न्यूज़ इंडिया के खास प्रोग्राम घेरे में प्रधान जी। इस वक्त आपको बता दें हम कि पहुंच चुके हैं गोरखपुर जनपद के बड़हलगंज विकास खंड अंतर्गत पटना गांव में। आज यहाँ की जनता भी हमारे साथ है, यहाँ के प्रधान भी हमारे साथ हैं। प्रधान को घेरे में लेते हुए यहाँ के पाँच वर्षों में जो विकास कार्य हुए हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे, जनता से उनसे सवाल जवाब करेंगे, एक संवाद कायम करने की कोशिश करेंगे कि विगत पाँच वर्षों में क्या विकास के कार्य हुए हैं। तो हम प्रधान को घेरे में लेते हैं। मैं अनुरोध करूंगा कि आप आए हमारे बीच। आपको बता दें कि हमारे साथ पटना गांव के प्रधान हृदय शंकर सिंह हमारे साथ हैं, जो बड़हलगंज विकास खंड के प्रधान संघ के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो सबसे पहले शुरुआत आपसे ये करना चाहेंगे, लगभग साढ़े चार वर्ष से अधिक का एक तरीके से देखा जाए कि कार्यकाल बीत चुका है। मौसम में जो सुगबुगाहट है, एक तरफ जहां ठंडी बढ़ रही है, तो वहीं राजनीतिक जो गांव में जो सुगबुगाहट है गांव की चुनाव की, वह गर्म होती जा रही है। क्या देखते हैं साढ़े चार वर्ष का कार्यकाल कैसा रहा आपका?
देखिए, मेरे कार्यकाल के बारे में मैं आपको संक्षिप्त रूप में पूरे साढ़े चार साल का मैं काम बता रहा हूँ। सबसे पहले एक मोटे लाइन में बता दूँ कि 2000 से 2005 तक मैं ग्राम प्रधान था। 2005 से 2010 के बीच में मेरी पत्नी थी और 2010 से 2015 के बीच में पिछड़ी सीट हो गई, इसलिए उसमें मेरा गैप हो गया था। फिर 2015 से आज तक मैं ग्राम प्रधान हूँ। जितनी ग्राम पंचायत पटना में, वैसे तो राजस्व ग्राम दस हैं हमारे, लेकिन चार आबाद हैं और छः गैर पॉपुलेटेड हैं, नॉन पॉपुलेटेड हैं, जहां आबादी नहीं है। चारों गांव में जहां भी अगर आप किसी गांव में जा कर के जनता से पूछें या मौके पर देखें तो उसमें 95 परसेंट जो भी विकास कार्य हुआ है, चाहे नाली हो, चाहे खड़ंजा हो, चाहे पक्की सड़क हो, चाहे सीसी रोड हो, चाहे वृद्धा पेंशन हो, चाहे विधवा पेंशन हो, चाहे विकलांग पेंशन हो, चाहे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना हो, या फिर आपके बाढ़ में जो भी सहायता प्राप्त होते हैं, चाहे लॉकडाउन हो, जितनी भी योजनाएं गवर्नमेंट की संचालित हैं, राज्य सरकार और भारत सरकार की, उस सभी योजनाओं में जो जनता सीधे लाभ पा रही है और विकास कार्य से वो लाभान्वित हो रही है, मेरे द्वारा कराया गया है।
आप बहुत सारे बातें कर रहे हैं, हमारे साथ जनता भी है, कितना बातों में दम है जनता से हम जानना चाहेंगे, लेकिन एक चीज़ आपसे पूछना चाहेंगे, सन 2000 के बाद से अगर देखें 2020 चल रहा है, लगभग 15 वर्ष का कार्यकाल आपका रहा है।
जी जी
एक तरीके से देखें तो 75 परसेंट मतलब समय आपने गुजारा है, तो जाहिर सी बात है सवाल भी आपसे बनते हैं।
जी जी जी।
सवाल इसलिए बनते हैं क्योंकि अगर हम बात करें तो किसी भी गांव में मूलभूत जो सुविधाएं होती हैं वो बिजली, पानी, सड़कों की होती है, नालियों की होती है, आ, देखा जाए तो जल जमाव वगैरह की होती है, साफ सफाई को लेकर के होती है, राशन कार्ड की भी होती है, आ, पेंशन भी है, आवास भी है।
राशन कार्ड की होती है।
क्योंकि दो हज़ार चौदह के बाद जब सत्ता में नरेंद्र मोदी आए तो बहुत सारे गाँव को लेकर के उन्होंने बातें की, क्योंकि कहा जाता है कि भारत गाँव का देश है। शौचालय, क्योंकि लाल किले के प्राचीर से आपने भी सुना होगा और जिस तरीके से उन्होंने कहा कि हर घर घर में शौचालय हो, जो महिलाएं हैं वो बाहर ना जाए। मैं जानना चाहूँगा आपसे, शौचालय कितना आपके लोगों तक लाभ मिल पाया है आपके गांव में?
अब तक 333 शौचालय मेरे ग्राम पंचायत के चारों गांव में निर्मित हो चुके हैं। पुनः एक दिन के लिए साइट खोला गया, मांगा गया है परसों, तो 12 लोग और सूची भेजे गए हैं। और वो 12 लोग ऐसे हैं कि उस समय वो लोग लॉकडाउन में लॉकडाउन में गांव आ गए, पहले बाहर थे या उनके पास ज़मीन नहीं थी या बनाने के उनके पास इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं थी, तो वो लोग अपना स्वेच्छा से नाम भेजे हैं। तो बारह ये नाम गया, ये भी बन जाएगा। तीन सौ तैंतीस आज के डेट में मेरे यहाँ सबके घर में शौचालय बना हुआ है। हम ये नहीं कह सकते कि उसमें कोई वंचित है, वंचित है तभी तो बारह नाम आ गया। तो ऐसे लोग थे जो लॉकडाउन में गांव आ गए हैं, प्रवासी मजदूर गांव में ही रह रहे हैं, अभी रोजी रोजगार में बाहर नहीं गए हैं, ताला बंद था, तो ये लोग अपनी मांग किए हैं, उनको भी हम लोग बनवा देंगे।
लॉकडाउन में प्रवासी जो मजदूर आए हैं वह एक समस्या है गांव के लिए। हमारे साथ कुछ जनता है, जनता से हम जानना चाहेंगे कि गांव के विकास को किस नज़र से वो देखते हैं, क्या लगता है आपको?
देखिए, हमारे हमारे गांव में तो विकास बहुत हुआ है, खास करके इस प्रधान जी के ज़माने में। हमारे यहाँ बजबजाती नालियाँ, मैं पेशे से चिकित्सक हूँ, मैं जाता था रात में किसी को दवा करने तो इतना जो है चप्पल निकाल कर घर पर रख देता था और अंधेरे में जाता था, गिरते पड़ते उनकी दवा करके आता था। आज स्थिति यह है कि चप्पल हो या ना हो, एकदम फटफटा जो है आदमी चला जाएगा, बरसात कितना होगा तो आदमी निकल जाएगा। तो बिजली, सड़क, नाली, ये तीनों बहुत दुरुस्त हैं। और भोजन की बात है, आज लॉकडाउन में देखिए राशन मिला है सबको, हर तरह से मिला है। और भी जो वाद विवाद होता है हमारे गांव में, कोई वादे विवाद नहीं होता है, तुरंत जो है प्रधान जी पहुंचते हैं और हमारा हमारे यहाँ का काम कर लेते हैं। जो विवाद करते हैं उनको शांत कराते हैं। अच्छा, अब बल्ब बल्ब अगर अगर हमको नहीं जानकारी है हमारे गांव में कि कहाँ बल्ब फ्यूज है, प्रधान जी को मालूम हो जाता है और ये जो है बल्ब तुरंत लगवाते हैं, चाहे अपने पैसे से लगवाएं या गवर्नमेंट से लगवाएं, जहाँ भी लगाएं लगाएं। तो रोटी और कपड़ा और मकान, ये तीनों जो है इनके राज में कोई हमारे यहाँ कमी नहीं है। वृद्धाओं के लिए पेंशन है और बीमार जो अगर कोई बहुत सीरियस होता है तो तुरंत अपने गाड़ी में बैठाते हैं, एम्बुलेंस जैसे लेके भगते हैं, गोरखपुर जाते हैं और वहाँ उसकी दवा कराते हैं। तो हमारे गांव के सारे लोग संतुष्ट हैं। ये है कि हंड्रेड परसेंट संतुष्ट तो कोई नहीं हो सकता, लेकिन कम हम कहेंगे ये कि पचहत्तर परसेंट अस्सी परसेंट लोग संतुष्ट हैं।
ग्राम प्रधान के चुनाव को गांव की छोटी सरकार के रूप में देखा जाता है और भी कुछ लोग हमारे साथ हैं, उनसे जानना चाहेंगे। Pradhan G कई सारे बातें कर रहे थे, आप इस गांव के निवासी हैं, क्या लगता है कुछ समस्याएं हैं गांव में?
हाँ जी। नहीं कोई नहीं समस्या है हम लोग सब संतुष्ट है।
राशन मिलता है?
राशन भी मिलता है नाली खड़ंजा जो भी है साफ़ सफ़ाई हमेशा होता रहता है कोई दिक्कत नहीं है।
एक चीज़ और अपने दर्शकों को हम बताना चाहेंगे, जब हम आपसे रूबरू हो रहे हैं तो जिस गांव में हैं ये 2008 में राष्ट्रपति पदक राष्ट्रपति पुरस्कार से भी सम्मानित गांव रहा है। उस समय शायद आपकी पत्नी रही हैं, प्रतिमा सिंह पत्नी रही हैं, इस समय आप हैं।
पत्नी प्रतिमा सिंह।
अच्छा, एक चीज़ और देखा जाए, आप पेशे से अगर देखा जाए तो पढ़ाते हैं, शिक्षक हैं, तो शिक्षा को लेकर के गांव में क्या देखते हैं आप?
जी, शिक्षक हैं।
इस पर बहुत सारी बातें होती हैं, क्योंकि अब कहा जाता है कि गांव को भी शहरों की अपेक्षा जोड़ा जाए कि लोग अब गांव से भगे, शहर में भगे हुए ना, तो क्या लगता है आपको, क्या कमी देखते हैं कि ये चीज़ें बदलाव होनी चाहिए और सरकार को गांव के बारे में ये चीज़ें सोचना चाहिए? एक शिक्षक के तौर पे आप क्या मानते हैं?
देखिए, जो मूलभूत सुविधाएं गांव में होनी चाहिए, अगर वो सुविधा वहाँ मिलेगी, शिक्षा, चिकित्सा, बिजली, सड़क, पानी, तो गांव मजबूरी में लोग शहर में जाते हैं। यह जनपद का दूरस्थ गांव है, छिहत्तर किलोमीटर पे, दो नदियों के बाढ़ के प्रकोप से हमेशा ये प्रभावित रहता है। फिर भी हमारे यहाँ यह जो पूर्व माध्यमिक विद्यालय देख रहे हैं, प्राथमिक विद्यालय है, उसके बाद यहाँ पर तीन तीन कॉन्वेंट स्कूल हैं और सबकी देख लिया जाती एक तरह से इस न्याय पंचायत पटना न्याय पंचायत का मेरा ग्राम पंचायत पटना शिक्षा का हब बन चुका है। यहाँ के अच्छे अच्छे बच्चे जा कर के इंजीनियरिंग और जॉब में भी चले गए हैं, सेना में भी गए हैं। हम लोग खुद इसी विद्यालय में पढ़े हैं। हम यहाँ के जो प्रधानाध्यापक है मेरे साथ ही इस प्राइमरी और मिडल में पढ़े हैं और यह बहुत पुराना इस पूरे न्याय पंचायत में सबसे एकलौता यह पूर्व माध्यमिक विद्यालय पटना है, जिसको मिडिल कहते हैं। और ये रह गया ज़रूर, यह हमें हमें खलता है, कुछ ऐसी योजनाएं नहीं आ पाई यहाँ पर जैसे शिक्षा का और स्तर बढ़ाया जाए, हाई स्कूल कर दिया जाए, इंटर कर दिया जाए, लेकिन पास में दो किलोमीटर चार किलोमीटर पे विद्यालय यहाँ पर हैं। और आपको मैं बता दूं कि तीन तीन कॉन्वेंट स्कूल के बावजूद भी मेरी ग्राम पंचायत के दो सौ पैंसठ बच्चे आज भी मिडल स्कूल में हैं, दो सौ पैंतालीस प्राथमिक विद्यालय में हैं। और जब दो हज़ार में मैं प्रधान हुआ तो हम लोग खुद मेहनत किए, साढ़े सात सौ बच्चे यहाँ हुआ करते थे, तब कॉन्वेंट स्कूल वगैरह नहीं थे। आज भी लोग सुनते हैं तो इतने बच्चे कहीं सरकारी स्कूल में हम लोग सुविधा देते हैं, एम डी एम की सुविधा, साफ़ सफाई की सुविधा, पठन पाठन की सुविधा। हम एक शिक्षक होने के नाते खुद हम मॉनिटरिंग करते हैं। अध्यापक जो यहाँ हैं बहुत अच्छे हैं, कुशल हैं, मेहनत से पढ़ाते हैं। इस अभी पौहरिया में आप चले जाइए, बगहा में चले, अगल बगल के गांव में जाइए और छोटे बच्चों को पूछो, पूछिए कि कहाँ नाम लिखाओगे तो कहेगा हम पटना वाले स्कूल में नाम लिखाएं, जबकि उस गाँव में भी मिडल स्कूल, प्राइमरी स्कूल है।
नहीं तो शिक्षा को लेकर के बातें होती है और जाहिर सी बात है कि शिक्षा काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान भी रखता है किसी भी गांव के लिए। हमारे साथ कुछ इस गांव की महिलाएं भी हैं, उनसे जानना चाहेंगे। आ, आप इस गांव गांव की क्या नाम है आपका?
जी परमिला।
कुछ परेशानी है गांव में? कुछ लगता है कि ये सारी राशन वगैरह मिल जाता है?
नहीं, कोई परेशानी नहीं है गाँव में। राशन बहुत वगैरह मिल जाता है, हर महीना में मिलता है। प्रधान जी सब लोग के दुख तकलीफ़ में दौड़ते हैं, जाते हैं, आते हैं, पूछते हैं, ताछते हैं, सब कुछ करते हैं। प्रधान से कोई नहीं ये गाँव में कमी है।
सड़कों को किस नज़र से देखते हैं आपके आपके गांव में सड़कें बारिश में ऐसा होता होगा कि जल जमाव वगैरह हो जाती है, ऐसी कोई परेशानी आप लोगों को भी होती है?
नहीं साहब परेशानी नहीं बा। हमरे प्रधान नियर त कोनो हमरे पटना में प्रधाने नहीं भइल आ दू चार गाँव में नहीं भइल। भरपूर राशन मिलेला हमन के पेंशन मिलेला आवास मिलल बा। ओकरे अलावे अगर दुख सुख होखे तो प्रधान जी आपन पैसा लेके भरपूर जानी हमन के दवाई करावे के।
जाहिर सी बात है, जब भी जनता जनप्रतिनिधि को, किसी भी जनप्रतिनिधि को चुनती है तो ये उम्मीद करती है कि जनप्रतिनिधि पाँच साल हमारे उम्मीदों पे खड़ा उतरेगा। और भी कुछ लोग हैं हमारे साथ, उनसे जानना चाहेंगे। लॉकडाउन जब हुई थी कोरोना को लेकर के बहुत सारी समस्याएं आई थी, आ, सरकार ने कई सारी योजनाएं जो है राशन को लेकर के योजनाएं चलाई इसकी सबको राशन मिले। क्या लगता है लॉकडाउन में फ़ायदा मिला है आप लोगों को?
ऐसा नहीं ऐसा कोई किसी का एहसास नहीं हुआ कि हमको कुछ कोई परेशानी हो रही है। किसी को मालूम नहीं था सब लोग खुशहाल थे।
लॉकडाउन के समय इस विद्यालय परिषद में प्रधान जी के सौजन्य और देख रेख में यहाँ कम से कम डेढ़ सौ लोग रहते थे और उनको किसी प्रकार का जो है कमी नहीं था। उनका चाहे राशन हो, चाहे ट्रीटमेंट हो और चाहे जांच करवाना हो, प्रधान जी स्वयं ला करके टीम यहाँ जांच करवाए, उन लोगों को समुचित व्यवस्था दिए थे और हर तरह से उनके घर परिवार की भी रक्षा किए थे पूरे लॉकडाउन में। जिसके घर भोजन की व्यवस्था नहीं थी, उनको एक्स्ट्रा राशन भी देने का काम प्रधान जी ने किया और राशन जो भी सरकारी सुविधा आती है, सीधे यहाँ जनता को प्रदान करवाने का काम प्रधान जी करते हैं। यहाँ जो भी कार्य हुआ है, चाहे नाली हो, खड़ंजा हो, ऐसी व्यवस्था इस पूरे न्याय पंचायत में किसी ग्राम सभा में नहीं है, जो इन्होंने खींच करके अपने शिक्षा से, अपने दिमाग से जो ला करके ज़िले स्तर से यहाँ काम किया है, वो आपको कहीं इस क्षेत्र में नहीं दिखाई देगा जो यहाँ इस ग्राम सभा में है। इन्हीं के चलते हम लोग दुर्लभ ज़िंदगी, हमारे ही, मैं अभी तीस से बत्तीस साल का हुआ हूँ, मैं अपने ही जीवन में देखा हूँ कि कुछ अन्य प्रधान थे जिनके समय हम लोग न हम लोग को शिक्षा मिलने की व्यवस्था थी और न हम लोग को रास्ते चलने की व्यवस्था थी, न पानी निकलने का व्यवस्था था। हम लोग अपने हाथ से पानी अपने गड्ढे का निकाल करके फेंकते थे। लेकिन प्रधान जी जब अपने हाथ में यहाँ का कमांड संभाले, हर गरीब मजदूर किसान व्यक्ति का नाली से लेकर पानी से लेकर के हर व्यक्ति के दरवाजे पर आप बिना चप्पल के जा सकते हैं, उसमें कचरा आपके पैर में नहीं लगेगा, चाहे बरसात हो या गर्मी हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है।
देखिए, यहाँ पे अगर देखा जाए तो जनता का मिला जुला असर पड़ रहा है, देखने को मिल रहा है। जनता यहाँ पे काफ़ी खुश है। शायद यही कारण है कि पंद्रह सालों से चाहे आप कर लें चाहे आपकी पत्नी कर ले, प्रधान नहीं है। लेकिन एक चीज़ आपने भी अभी कहा कि बाढ़ग्रस्त एरिया है, बाढ़ में दिक्कतों का सामना काफ़ी करना पड़ता है यहाँ के लोगों को। तो क्या लगता है कि क्या बदलाव होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी बड़ी संख्या की आबादी रहती है, तो क्या लगता है किस प्रकार का बदलाव होना चाहिए जिससे गाँव के लोगों को जो बाढ़ से उससे छुटकारा मिल पाए?
अब यहाँ देखिए, हमारी ग्राम पंचायत राप्ती नदी और सरजू नदी दोनों किनारे कोई तटबंध नहीं है। बंधा ज़रूर चला, बांसगांव विधानसभा से चलते हुए चिल्लू पार तक आया और खुटभार और यहाँ सरिया के पश्चिम आकर के बंद हो गया। ये पौहरिया होते हुए उग्रसेन सेतु तक मिलना चाहिए। और घाघरा नदी जो सरजू नदी के तट तट पर है, डेरवा छपिया से वो बंधे को और नदी के किनारे होते हुए ले आकर के कोल खास जो हमारा विस्थापित कोल खास है वहाँ इसको मिला देना चाहिए। तो यह मेरी ग्राम पंचायत सहित पूरा यह न्याय पंचायत बाढ़ की दुर्दशा से बच सकता है।
बिजली एक लाइट की अगर हम बात कर ले, पथ प्रकाश की बात कर ले, ऐसा कहा जाता है कि शहरों में तो लाइट सही तरीके से मिलता है, गांव में इसकी कमी देखी जाती है।
जी। जी।
तो पथ प्रकाश को लेकर के भी सरकार ने कई सारी योजनाएं चलाई हैं, चाहे वो सोलर लाइट्स के माध्यम से हो। आपके वहाँ क्या व्यवस्था है पथ प्रकाश को लेकर के?
देखें, पथ प्रकाश में आज के डेट में तीन सौ अंठानवे सरकारी पोलों पर मेरा स्ट्रीट लाइट पथ प्रकाश चल रहा है। इसमें चारों गांव में रात को कभी आइए, जनता है पूछ लीजिए, मैं इस ऐसी व्यवस्था किया हूँ कि अपने दरवाज़ा से दरवाजे से कोई भी ग्राम सभा का किसी भी राजस्व गांव का व्यक्ति निकले तो वह आंतरिक पूरे चारों ग्राम सभा में किसी गांव में जा सकता है बिना टॉर्च का, किसी के दरवाजे पे जा सकता है, कोई भय नहीं, कोई डर नहीं। इसका लाभ यह दिखने को मिल रहा है, जो चोरी होता था, जो अपराध होता था, पुलिस का भी कहना है कि आपके गांव में जीरो टॉलरेंस का अपराध है। बिल्कुल हम लोग कहीं से कोई अदा कदा कोई गाली गलौज का, कोई ज़मीनी विवाद का कोई मैटर आ जाता है, नहीं तो बाकी गांव में कोई महीना महीना नहीं दो चार सर न फटे, एफ आई आर ना हो। तहसील में एस डी एम साहब कहे कि पूरे पाँच साल में आपने एक बार भी किसी तहसील दिवस में नहीं आए। हमने कहा मेरे यहाँ कोई समस्या ही नहीं है। समस्या को हम लोग मिलजुल करके सभी सदस्य लोगों को, जो गांव के सम्मानित लोगों को बैठ करके एक अच्छा माहौल बनाकर हम लोग वहाँ पे उचित का जो उचित होता है, जो अनुचित काम करता है उसको हम लोग सामाजिक रूप से बहिष्कार करते हैं, डांटते हैं और उसको मनाते हैं। नहीं मानता है तो स्थानीय पुलिस चौकी का थोड़ा सा सहयोग लिया जाता है और वो मामला दोनों पक्षों को संतुष्ट करते हुए हम लोग यहीं विवाद विवाद को समाप्त कर देते हैं। यही कारण है कि मेरे यहाँ का कोई पेंडिंग न तहसील में है, न थाना दिवस में है, न चौकी पर है।
ये एक अच्छा मैसेज जनता के बीच जाता है और दूसरे गांव पर जो गांव के जो प्रधान हैं उनके बीच भी एक जाता है, जिससे लोग एक दूसरे से प्रेरणा लेते हैं।
जी।
तो घेरे में प्रधान जी में आज हम आ, आ, आपके साथ थे पटना में, और भी कुछ लोग हैं उनसे जानना चाहेंगे। जी बताइए क्या कहना चाह रहे हैं?
जी, हम यही कहना चाहते हैं इस चैनल के माध्यम से कि हम लोग किसान हैं और हम लोगों की खेती ये जो है कोल और ये पकड़े हुए है और यहाँ बालू माफिया जो है बालू निकाल रहे हैं। पिछले साल भी सारे कट गए खेत, अब जो है हम लोग भूमिहीन होने के कगार पर हैं, थोड़ा सा खेती रह गया है। प्रधान जी का भी खेत जो है कट गया है, सारे लोग हम लोग परेशान हैं। तो अगर इस पर कोई अगर चर्चा हो सके और, और कहीं कुछ हो सके तो इनको बंद किया जाए, इन बालू माफियाओं को, बालू न निकले, खनन न हो।
खनन को लेकर के यहाँ पे समस्याएं हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि जो भी अधिकारी देख रहे होंगे वह संज्ञान में लेंगे। तो घेरे में प्रधान जी कार्यक्रम के तहत आज पटना गांव से इतना ही। फिर अगले हफ्ते मिलेंगे एक नए नए समस्याओं को लेकर के नए जनता के बीच होंगे, नए प्रधान होंगे और वहाँ के प्रधान से सवाल जवाब करेंगे उस गांव को लेकर के। तो आज के लिए इतना ही। देखते रहिए आप सक्षम न्यूज़ इंडिया, गोरखपुर से शुभम कुमार गुप्ता।
आप देख रहे हैं सक्षम न्यूज़ इंडिया, सबसे पहले सबसे तेज।